there लिए दोस्तों नमश्कार आपने अपनी पढ़ाई पूरी कर लिए और अब आप चाहते हैं कि मैं अपना कोई वेपार शुरू करूं आप चाहते हैं कि मैं नवकरी ना करूं और अपने एक वैपार शुरू करो लेकिन जब आप बैंक के पास जाते हैं पैसा लेने के लिए उस वैपार में कुछ मदद देने के लिए तो बैंक आप से कहता है कि भाई कॉलिट्रल सेक्यूरिटी लाओ तब हम आपको लोन दे सकते हैं अभी तो आपने अपनी पढ़ाई सरकार ने आपके लिए कौन सी स्कीम बना रखी है जहां पर आप बिना किसी कॉलिट्रल सेक्यूरिटी के लोन ले सकते हैं यापकी जो गरंटी है वो सरकार देगी आप अपना ध्यान अपने बिजनिस पर लगाईए दोस्तों स्कीम है क्रेडिट गरंटी ट्रस्ट फो माइ सेक्यूरिटी के ले सकते हैं तो दोस्तों यह स्कीम है कहां से चलेगी आप किसी भी बैंक से और जितने भी बैंक हैं हमारी कंट्री में सबी को कंपल सरी है यह सीडिटी एमसी लोन देना केवल ही कंडिशन है कि आपका प्रजेक्ट वायबिल होना चाहिए तो अगर आपका प्रजेक्ट वायबिल है आपको लगता है कि मैं अपना बिजनिस कर सकता हूं अपने लिए भी कमा सकता हूं और बैंक को ब्यात भी दे सकता हूं और उनका मूल धन भी वापिस कर सकता हूं तो आप slippery में लोन लेने के लिए दो करोड रुपे तक गा और दोस्तों इसमें अ 钱टी है मैं वापिस करूँगा पैसा अगर वो व्यापारी किसी जैन्मनर्ण से पैसा वापस नहीं कर पाया ह। यह नहीं है कि आपने पैसा ले और सरकार को कहा कि जाओ तुम मेरा पैसा वापस करके हो आपका वी जैन्मन लगाना है तो यानि पंद्रे परसेंट जो है वो केवल अंसिक्योर रहा अगर हम बैंकों की तरफ से देखें तो ये एक विन-विन सिचुएशन है कि आप भी अपना बिजनिस चला सकते हैं आप भी कुछ लोगों को रोजगार दे सकते हैं और फिर उदर दूसरी तरफ बैं बचा दोस्तों फिर भी कुछ बैंक उसके लिए भी परिशान थे वो कहते थे पंद्रे परसेंट का क्या होगा तो अब सरकार ने एक परमिशन दे दी है कि अगर जो बोरोवर है वो और बैंक दोनों अगर राजी हैं दोनों अगर एगर करते हैं तो इस फिफ्टीन परसें अब इनको लोन देने में हमें बिलकुल किसी परकार का कोई रिस्क नहीं है तो दोस्तों फिर भी अगर आपको लगता है कि आपका बैंक आपकी मदद नहीं कर पा रहा है आपको यह सीडिटी में लोन नहीं मिल पा रहा है तो हम चैंबर आफ इंडियन माइक्रो स्मॉल उसके बारे में भी आपको समधान देने की पूरी कोशिश करेगी और प्लीज आप यह जो यूट्यूब चैनल है MSME हेलप लाइन इसको आप सब्सक्राइब कीजिए और यह जो बैल है इसको भी क्लिक करिए ताकि जैसे ही हमारी अगली जो यूट्यूब चैनल का जो हमारा अगला एपिसोड है वो जैसे ही हम अपलोट करें तो आपको एक नोटिफिकेशन आ जाए और अगर वो आपके इंट्रेस्ट का है तो आप उसको देख सकें दोस्तो धन्यवाद नमस्कार